नमस्कार, प्रणाम। मैं अजीत कुमार और आप देखना शुरू कर चुके हैं Free Bharat. आप जैसा कि जानते हैं कि बिहार में एक के बाद एक कई दर्जनों घटनाएं घटते जा रही है। डेली सौ से ज़्यादा खबरें आ रही है, कहीं लूट का, कहीं मर्डर का, कहीं चोरी का, कहीं किसी और चीज़ का। लेकिन अभी जिस घटना का मैं जिक्र कर रहा हूँ वो बहुत ही भयावह है। आप जानते हैं atri vidhansabha क्षेत्र गया जिले में आता है ये क्षेत्र, उसमें एक गांव है रंगपुर, जिस गांव के निवासी हैं ranjit yadav, जिनका आज निर्मम तरीके से उनका पैर काट दिया गया है। अज्ञात अपराधियों के द्वारा ये काम किया गया है। वो कौन है इसकी जानकारी अभी नहीं आई है। वहाँ पर जो लोग हैं वो कह रहे हैं कि वो घात लगा के बैठे हुए थे और वो जो ranjit yadav हैं वो घूम फिर के आ रहे थे अपने गाड़ी से, अपने मोटरसाइकिल से आ रहे थे वो, और आने के बाद रास्ते में वो मिलता है अपना टेम्पू लगाकर। कहा जा रहा है कि टेम्पू रोड पर खड़ा था, वो आए सामने, उनको रोका गया, उसके बाद उनको धक्का देके नीचे गिरा दिया गया और उसके बाद दोनों में आ, लड़ाई झगड़ा हुआ और उसके बाद क्या आगे की घटना हुई ये जानकर आप चौंक जाएंगे। पहले तो उनको मारा पीटा गया, आप जानते हैं कि उनमें झड़प हुआ और झड़प होने के बाद उनको नीचे गिरा दिया गया। गिराने के बाद उनका पैर टांगी से काट दिया गया है। ये खबर निकल के आ रही है कि टांगी से ranjit yadav का पैर काट दिया गया, जिससे लकड़ी वगैरह काटते हैं लकड़हारे लोग, उससे उनका पैर काट दिया गया और पैर पूरी तरह से एकदम उनके पैर से अलग हो गया, मतलब घुट्टी का जो नीचे का एरिया होता है वो पूरा काट के अलग कर दिया गया। उसके बाद आप जानते हैं कि प्रशासन वहाँ आती है, मूक दर्शक बन के देखती है और देख के लौट जाती है, बिना कोई कार्रवाई किए, बिना कोई प्राथमिकी दर्ज किए, बिना कोई एफआईआर किए वहाँ से प्रशासन लौट जाती है। और आपको पता है कि उनको जो ranjit yadav हैं उनको पहुंचाने के लिए मगध मेडिकल एम्बुलेंस तक नहीं आया, एम्बुलेंस का व्यवस्था तक नहीं करवाई पुलिस ने, और उनको निजी वाहन के द्वारा, एक टेम्पू के द्वारा उनको मगध मेडिकल ले जाया गया और भर्ती कराया गया। वो मैं फुटेज आपको दिखा देता हूं कि भर्ती होने के बाद वो किस तरह से हैं, उनका पैर किस तरह से आ, काटा गया था वो तो हम दिखा भी नहीं सकते हैं।
क्योंकि वो दिखाना ठीक नहीं रहेगा, लोगों को विचलित कर सकता है। लेकिन जो घटना के बाद वहाँ पर इलाज के बाद जो उनका पैर में इलाज हुआ, वो पैर जो काटा जा चुका था, उसमें जो मलहम पट्टी वगैरह हुआ, उसके बाद वो कैसे दिखते हैं वो मैं दिखा रहा हूँ आप लोग को। आप लोग को वीडियो पर नज़र आ रहा होगा कि कैसे उनको निर्मम तरीके से उनका पैर काट दिया गया, उनका हाथ तोड़ दिया गया। आप देख रहे होंगे प्लास्टर लगा हुआ है और उनके लोग वहाँ पर उपस्थित हैं। तो क्या कुछ आप लोग इसके बारे में सोचते हैं कि इस तरह की घटनाएं धीरे धीरे बिहार में बढ़ते जा रही है? nitish kumar के सरकार में ये जो घटनाएं घट रही है, इसका जिम्मेदार कौन, जवाबदेही कौन तय करेगा, कौन इसका जिम्मेदार है, ये कैसे पता चलेगा? प्रशासन आती है और सूद नहीं लेती है, प्रशासन आती है एफआईआर नहीं करती है, प्रशासन आती है मूक दर्शक बन के लौट जाती है। इस तरह की घटनाएं घटित होते रहती है और बिहार का स्थिति धीरे धीरे लचर व्यवस्था की ओर बढ़ते जा रहा है। आप एक समय में लालू प्रसाद यादव के राज को कहते थे jungal raj, तो आज ये कौन सा राज चल रहा है? ये मैं बिहार के सरकार से और nitish kumar जी से पूछना चाहता हूँ कि ये कौन सा राज चल रहा है, sushasan babu की सरकार में ये क्या हो रहा है, ये हम पूछना चाहते हैं अपने चैनल के माध्यम से कि इस तरह की घटनाओं पर रोक कब लगेगी। लोगों को आपके प्रशासन का डर खत्म हो चुका है, लोगों के अंदर से प्रशासन का डर खत्म हो चुका है। उनको पता है कि प्रशासन मूक दर्शक बन के देखेगी और लौट जाएगी। उनको पता है कि प्रशासन कोई कार्रवाई नहीं करे और इसी तरह से दिन प्रतिदिन घटनाएं बढ़ते जा रही है। कहीं लूट हो जा रहा है, कहीं चोरी हो जा रही है, कहीं डकैती हो जा रही है, तो कहीं मर्डर हो जा रहा है। यहाँ तक कि आप जानते हैं कि किस तरह से एक मंत्री के पिता का हत्या हो गया, उसी तरह की घटनाएं घटित होते रहती है। मंत्री के पिता का हत्यारा तो लगभग 24 से 48 घंटे के अंदर पकड़ा गया, लेकिन क्या इस तरह के अपराध करने वाले बिहार में और तमाम लोग हैं या और तमाम लोग जिन्होंने अपराध किया है वो पकड़े जाएंगे? ये सवाल हमारा है नीतीश सरकार से। अगर ये वीडियो Facebook पर देख रहे थे तो पेज को फॉलो करें, YouTube पर देख रहे थे तो चैनल को Subscribe करें। जय हिंद, जय बिहार।